देश और विश्व भर के सभी लोगों को आठवे अंतराष्टिय योग दिवस की हार्दिक्षुक कामनाई आज योग दिवस के अवसर पर मैं करनाटक की सांस्कृतिक राजधानी अध्यात्म और योग की धर्ती मैं सुरू को प्रणाम करता हूँ मैं सुरू जैसे भारत के अध्यात्मिक केंद्रों ने जिसी योग उर्जा को सदियों से पोशित किया आज वो योग उर्जा विश्व स्वास्त को दिशा दे रही है आयोग वैस्चिविक सहयोग का पारस्पारिक आधार मन रहा है आज योग मानो मात्र को निरोग जीवन का भी सवास दे रहा है हम आज सुवह से देख रहे हैं कि योग की जो तस्वीरें कुछ वर्ष पहले केवल घरों में आध्यात्मिक केंद्रों में दिखती थी वो आज विश्व के कौने कौने से आ रही है ये तस्वीरें आत्मिक बोध के विस्तार की तस्वीरें हैं ये तस्वीरें एक सहच स्वाभावी और सांजी मानविये चेतना की तस्वीरें हैं खास तोर पर तब जब दुनिया ने बीते दो सालों में सदी की इतनी बड़ी महामारी का सामना किया हो इन परिस्तितियों में देश, द्वीप, महाद्वीप सिमाओं से उपर योग दिवस का ये उत्सा ये हमारी जिवडता का भी प्रमान है योग अब एक वैश्विक पर्वबन गया है योग किसी व्यक्ति मात्र के लिए नहीं संपूर्ण मानवता के लिए है इसलिए इस बार अंतर राष्टिय योग दिवस की थीम है योगा फॉर हुमेनिटी मैं इस थीम के जरिये योग के इस संदेश को पूरी मानवता तक पहुचाने के लिए उनाइटेड नेशन्स का और सभी देशों का रजय से धन्यवाद करता हूं मैं दुनिया के सभी नागरिकों का भी सभी भारतियों की तरफ से अभिनंदन करता हूं साथियों योग के लिए हमारे रुशियों ने हमारे महर्शियों ने हमारे आचारियों ने कहा है शांतिम योगेन बिन्दती ते मेंष्यों का रजुट प्रहते आपख़ं बिन्दता करते हुं स्वेश्वाद मौगे आप। ने कहा है योग बिन्दतव नेन्स आपनूअ एबएस्ट ने लिए प्रहतली निए आप। अप्रहतब टॉपत। और इंदता है But our Indian सेजें have answered this with a simple mantra. यत्पिंडे तद्ब्रम्माने This whole universe starts from our own body and soul. The universe starts from us and yoga makes us conscious of everything within us and builds a sense of awareness. It starts with self-awareness and proceeds to awareness of the world. When we become aware of ourselves and our world, we begin to spot things that need to be changed both in ourselves and in the world. These may be individual lifestyle problems or global challenges like climate change and international conflicts. Yoga makes us conscious, competent and compassionate towards these challenges. Millions of people with a common consciousness and consensus, millions of people with inner peace will create an environment of global peace. That's how yoga can connect the people. That's how yoga can connect the countries. And that's how yoga can become a problem solver for all of us. साथियों, भारत में हम इस बार योगा दिवस हमें एक ऐसे समय पर मना रहे हैं, जब देश अपनी आजाजी के 75 वर्ष का पर्वा मना रहा है, अम्रित महोचव मना रहा है. योग दिवस की ये वापकता, ये स्विकारियता, भारत की उस अम्रित भावना की स्विकारियता है, जिसने भारत के स्वतंत्रता संग्राम को उर्जा दी थी. इसी भावना को सेलिबरेट करने लिए, आज़ देश के 75 अलग अलग शहरों के, 75 एतिहासिक स्थनों के साथ ही, अन्य नगरों के लोग भी आतिहासिक स्थानों पर योग कर रहे हैं. जो एतिहासिक स्थान भारत के इतिहास के साथ शिड़ है, जो स्थान सांस्कृतिक उर्जा के केंद रहे हैं, वो आज योग दिवस के जरिये एक साथ जुड़ रहे हैं। इस मैसुरू पहलेस का भी इतिहास में अपनाए विशे स्थान है। भारत के एतिहासिक स्थलों पर सामोहिक योग का अनुभाव, भारत के अतीत को, भारत की विविदता को और भारत के विस्तार को एक सुत्र में पिरोने जैसा है। अंतर राश्चे स्तर पर भी हमने इस बार गार्डियन रिंग अफ योगा, गार्डियन रिंग अफ योगा का ऐसा ही अभिनाव प्रयोग, आज पूरे विश्व भर्मे हो रहा है। दुनिया के अलग-अलग देशों में सुर्योदय के साथ, सुर्य की गती के साथ, लोग योग कर रहे हैं, योग से जुड़ रहे हैं। जैसे जैसे सुर्य आगे बढ़ रहा है, उदय हो रहा है, उसकी प्रथम किरण के साथ, अलग-अलग देशों में लोग साथ जुड़ते जा रहे हैं। पूरी पुत्री के चारों और योग की रिंग बन रही है। यही है गार्डियन रिंग अफ योगा। योग के ये प्रयोग, स्वास्त, संतुलन और सहयोग के अद्भूत प्रेना दे रहे हैं। साथियों, दुनिया के लोगों के लिए योग आज हमारे लिए केवल पार्ट अफ लाइफ नहीं है। प्लीज निमाइड ये पार्ट अफ लाइफ नहीं है, बलकि योग अब वे अफ लाइफ बन रहा है। हमारा दिन योग के साथ सुरू हो, इस से बहतर सुरुवात क्या हो सकती है। लेकिन हमें योग को किसी एक खास समय वर्थान तक ही सिमित नहीं रखना है। हमने देखा भी है, हमारे यहां घर के बड़े, हमारे योग साथक दिन के अलग-अलग समय में प्राणायम करते हैं। कई लोग अपने ओफिस में भी काम के बीच में कुछ देर दंडासन करते हैं, फिर दोबारा काम शुरू करते हैं। हम कितने भी तनावपूर्ण माहोल में क्यों न हो, कुछ मिनीट का ध्यान हमें रिलस्ट कर देता है, हमारी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा देता है। इसलिए हमें योग को एक अतिरिक्त काम के तौर पर नहीं लेना है, हमें योग को जानना भी है, हमें योग को जीना भी है, हमें योग को पाना भी है, हमें योग को अपनाना भी है। और हमें योग को पनपाना भी है और जब हम योग को जीने लगेगे योग दिवास हमारे लिए योग करने का नहीं बलकि अपने स्वास्त शूख और सांति को सलिप्रेट करने का माध्यम बन जाएगा साथियों आज समय है कि हम योग से जुड़ी अन्त संभावनाओं को साकार करें आज हमारे युवा बड़ी संखाय में योग के छेत्र में नएने आइडियाज के साथ आ रहे हैं इस दिशा में हमारे देश में आयुश मंत्राले ने स्टार्ट अप योगा चलेंज भी लॉंच किया है योग के अतीक को योग की यात्रा को और योग से जुड़ी संभावनाओं के लिए यहां मैं सुरू के दसरा ग्राउंड में इनोवेटिव डिजिटल एग्जिबिशन भी लगी है मैं देश के अरदुनिया के सभी युवाओं में से इस तरह के प्रयासों से जुड़ने का आवान करता हूँ मैं वर्स 2021 के लिए प्राइम मिनिस्टर एवोर्स पर आउस्टेंडिंग कॉंट्रिबिशन फर प्रमोशन एंड डेवलोपेंट अव योगा के जो बिनर्स है मैं उन सभी बिनर्स को रदैसे बहुत बहुत बधाई देता हूँ मुझे विश्वास है योग की ये अनादी यात्रा अनंत भविश्की दिशा में ऐसे ही अनवरत चलती रहेगी हम सर्वे भवन्तु सुगिनह सर्वे संतु निरामया के भाव के साथ एक स्वस्थ और शान्तिपुन विश्व को योग के माध्यम से भी गती देंगे इसी भाव के साथ आप सभी को एक बार फिर योग दिवस की बहुत बहुत चुपकामनाएं बहुत बहुत बधाई धन्यवाद